दोस्तों वेलकम है आपका Fantasy Expert News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम लोग South Africa T20 league का जो थर्ड नंबर मैच है Eastern Cape versus Pretoria Capitals, इसको हम लोग कवर करने जा रहे हैं और देखेंगे स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग की टीम कैसे हम लोग को बनानी है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि क्या लाइनअप से और कहाँ ये मैचेस हो रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग टीम क्रिएट करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये वेन्यू जो है St George's Park, ये St George's Park आप नाम याद रखिए बस। ये वेन्यू जो है बहुत ही स्लो विकेट है, ज़्यादा स्कोर्स यहाँ पर बनते नहीं हैं। पास के कुछ मैचेस देखेंगे तो आपको यही पता चलेगा कि स्कोर्स करना यहाँ पर मुश्किल होता है। लास्ट मैच में भी मैंने आपको बोला था कि स्कोर करना मुश्किल होगा, किंग्समीड में भी आ, जैसे नहीं फर्स्ट मैच वहाँ होता न्यूलैंड्स में भी, तो मैंने बोला था कि स्कोर करना थोड़ा सा दिक्कत हो गई है और वैसा ही हुआ। तो यहाँ पर भी ये भी वेन्यू वैसा ही है, यहाँ पर भी स्कोर्स करना थोड़ा मुश्किल ही होगा। Seven point three nine run per over, यानी आप लोग मान के चलिए 150 से 155 के बीच में आपको स्कोर देखने को जो है वो मिल जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ जो मैंने देखी है लास्ट फाइव मैचेस के अंदर जो C S A T twenty के अंदर हुए थे, वहाँ ये देखा कि स्पिनर्स को यार हेल्प बहुत है इस विकेट पे। स्पिनर्स यहाँ पर डोमिनेट करते हैं और सेकंड इनिंग में विकेट्स ज़्यादा गिरते हैं फर्स्ट इनिंग के कंपैरिजन में। ये दो पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। यहाँ से आप लोग देखेंगे सिक्सटीन प्लस सेवनटीन कितने विकेट निकल गए, थर्टी थ्री विकेट, और यहाँ नीचे भी देखेंगे तो थर्टी थ्री विकेट। तो आपकी टीम में क्या होना चाहिए कि आपकी टीम में यहाँ से आपको स्पिनर्स को अपनी टीम में रखना चाहिए। स्पिनर्स यहाँ पर की रोल निभाने वाले हैं क्योंकि ये विकेट जो है ना वो थोड़ी सी ड्राई रहने वाली है। यहाँ मैंने ऊपर पहले ही मेंशन किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो ये मैंने मेंशन किया हुआ है। pitch report देखो न्यूट्रल रहेगी और ड्राई रहेगी, लेकिन आपको वेट करना है Telegram पे क्योंकि वहाँ पर लाइव पिक्चर्स मैं अपडेट कर दूंगा, उसी के अकॉर्डिंग हमारी टीम फॉर्मेशन रहने वाली है। अगर आप लोग Telegram चैनल पे नहीं तो आप लोग काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं। Telegram से जुड़ने के लिए आप लोग ये सर्च कर सकते हैं at the rate fantasy expert news, या फिर आप लोग हमारा जो कमेंट बॉक्स है इसी वीडियो का उस पर जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको फर्स्ट कमेंट मिल जाएगा पिन वाला, वहाँ से जुड़ सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक जो है वो मिल जाएगा, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हैं। जिनको टीम चाहिए वो यहाँ पर मिल जाएगी। बैटिंग चेज़ करते हुए यहाँ पर ज़्यादातर मैचेस विन होते हैं, लेकिन उतनी अच्छी बैटिंग विकेट नहीं है। तो हमारा जो कॉम्बिनेशन रहेगा, हमारा टारगेट रहेगा कि हम वन थ्री थ्री और फोर का कॉम्बिनेशन बनाएं इस तरीके से, या फिर वन थ्री टू और फाइव का कॉम्बिनेशन बनाएं। ये दो मेन कॉम्बिनेशन हमारे रहेंगे अगर हम लोग स्मॉल लीग टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा स्मॉल लीग हम लोग टारगेट कर रहे हैं, उनको हम लोग इस तरीके से कॉम्बिनेशन हमें रेडी करना रहेगा। बात करते हैं हम लोग यहाँ से क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी उसके बारे में। तो प्लेइंग इलेवन में जल्दी से आपको बता देता हूँ। देखो सनराइज़र ईस्टर्न कैप जो है उनकी तरफ से कोई भी इशू नहीं है इंजरी को लेके या अवेलेबिलिटी को लेके, फुल स्क्वाड उनका अवेलेबल है। एडन मार्करम लीड करने वाले हैं, कुशल मेंडिस अवेलेबल नहीं है क्योंकि अभी इंडियन टूर पे गए हुए हैं तो ये नहीं खेलेंगे।
कुशल मेंडिस नहीं है तो उनके लिए उनके प्लेस पे जो विकेट कीपर मेंशन किए हुए हैं क्लाइड फॉर्च्यून है जो कि ओपनिंग के टू गेम्स गेम्स खेलने वाले हैं। वहीं जॉश लिटिल है three to four three to seven matches के लिए अवेलेबल है, ठीक है। वैन पार्नेल की बात करते हैं, वो लीड कर रहे हैं इस टीम को और बहुत ही अच्छी चॉइस है अगर आप लोग ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टन दे रहे हैं या कैप्टन दे रहे हैं पार्नेल को तो, क्योंकि विकेट टेकर बॉलर है, कटर्स काफ़ी अच्छी यूज़ करते हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, ध्यान रखिएगा। जॉर्डन कॉक्स की बात करते हैं, सनराइजर ईस्टर्न कैप की तरफ से प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। जॉर्डन कॉक्स सारे लीडवी ओपन करेंगे। टॉम एबल जो कि इंग्लैंड के प्लेयर हैं, बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर है, थर्टी टू का एवरेज है। एडन मर्करम है, ट्रिस्टन स्टब्स है जो कि पार्ट टाइम विकेट कीपिंग करते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑफ ब्रेक गेंदबाजी भी करते हुए आपको दिखेंगे। जे जे स्मट्स है, James Fuller, Marco Jansen, Mason Crane, Sisanda Magala और ओदनिल बार्टमैन। देखो इनके मेन जो स्पिनर रहने वाले हैं उसमें सबसे मेन स्पिनर रहेंगे मैसन क्रेन और सेकंड रहेंगे यहाँ से जे जे स्मट। लेकिन अगेंस्ट लेफ्ट हैंडेड यहाँ पर आपको एडन मर्करम और ट्रिस्टन स्टब्स भी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो इनके पास में बॉलिंग यूनिट में कमी नहीं है। पहले ही तो यहाँ पर छः ऑप्शन तो ये दिख रहे हैं, साथ ही साथ आपको स्टब्स और एडन मार्करम यानी टोटल यहाँ पर एट ऑप्शंस तो बॉलिंग यूनिट के है ही है सनराइजर ईस्टर्न कैप्स के बारे में, ईस्टर्न कैप्स के पास में। इनके लिए डेथ में कौन गेंदबाजी कर सकता है, मार्को येंसन तो फिक्स रहेंगे, साथ में फूलर और आपको ओदनिल बार्टमैन ये आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। जॉन्सबर्ग सुपर किंग्स की हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। सॉरी यहाँ पर ये नेम गलत है, ध्यान रखिएगा आप लोग। ईस्टर्न कैप ऊपर हो गई, साउदर्न ईस्टर्न कैप, ये ये है प्रोटिया कैपिटल जो कि दिल्ली कैपिटल्स की ही फ्रेंचाइज है, वो क्या है प्रोटिया कैपिटल, ठीक है। इसमें फिलिप सॉल्ट जो कि इंग्लैंड के प्लेयर हैं और ओपन करेंगे उन केस के साथ में left handed batsman Cameron Delport, उसके बाद में Rilee Rossouw, Theunis de Bruyn, Will Jacks जो कि पार्ट टाइम बॉलिंग करेंगे ऑफ ब्रेक गेंदबाजी प्लस बैटिंग करेंगे नंबर पाँच पे। शैन डेट्सवेल है, जेम्स नीशम है, Wayne Parnell, Migael Pretorius, Anrich Nortje और आदिल रशीद है। इनके लिए मेन स्पिन डिपार्टमेंट में कौन रहेगा, आदिल रशीद रहेंगे, साथ ही साथ इनको असिस्ट करने वाले हैं Will Jack, ठीक है। ये दो मेन स्पिनर इनकी टीम में रहेंगे तो Will Jack के चांसेस हैं कि वो जो जितने भी लेफ्ट हैंडेड बैटर हैं यहाँ पर जो सनराइजर ईस्टर्न कैप टीम है उसके अगेंस्ट में बॉलिंग करेंगे तो बहुत अच्छी चॉइस है। नंबर पाँच पे बॉलिंग, नंबर पाँच पे बैटिंग करेंगे, प्लस आपको एक से दो ओवर बॉलिंग करते हुए भी दिखेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया इस विकेट पे स्पिनर्स को हेल्प मिलती है तो Will Jacks आपकी टीम में होने चाहिए। नंबर पाँच पे बैटिंग करेंगे तो हमारे लिए बहुत अच्छी पिक ये रहेंगे, ठीक है। ये प्लेइंग इलेवन है, कौन डेथ में करेगा, यहाँ पर देखो पावर प्ले में तो करते ही हैं एनरिक नॉर्किया और यहाँ से वैन पार्नेल, लेकिन डेथ में भी एनरिक नॉर्किया और वैन पार्नेल रहेंगे, इसीलिए मैंने आपको ऊपर वैन पार्नेल के बारे में बताया कि ये मस्ट पिक में रहेंगे। अब जो प्लेयर के बारे में आपको डेटा नहीं पता है, मैं जल्दी से आपको डेटा बताऊंगा। टीम फॉर्मेशन में आगे करने वाला हूँ। देखो खाली टीम कॉपी करने से कुछ नहीं होता है, जो लोग टीम कॉपी करते हैं ना उनका कोई मतलब नहीं रहता है, वो लोग हमेशा हारते ही हैं। तो आपसे मैं क्या रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप लोग बस मेरे स्टेट्स को फॉलो कीजिएगा, मैं जो बताता जाता हूँ वैसे वैसे प्लेयर सिलेक्शन करना है।
थर्टी टू का एवरेज है टॉम एबल का, बहुत ही टेक्निकल प्लेयर है, लेकिन फॉर्म लेकिन कंसिस्टेंसी जो है इनके पास में नहीं है। तो आपकी चॉइस है आप इन्हें प्ले अपनी टीम में रखना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि स्लो विकेट रहती है ना थोड़ी सी, जहाँ पर ड्राई विकेट रहती है वहाँ थोड़े स्कोर्स थोड़े कम ही बनते हैं। और जहाँ पर इंग्लिश प्लेयर रहते हैं ये क्या होते हैं कि स्लो विकेट जो होती है ना वहाँ जल्दी विकेट फेंक देते हैं। तो उससे उससे हम उसमें हमें क्या करना है, वो प्लेयर लेने हैं जो रुक के खेल सकते हैं, ठीक है। वो मैं प्लेयर आपको आगे बताऊंगा। देखो टॉप ऑर्डर में आ रहा है तो आपको अपनी टीम में रखना चाहिए, मैं ये नहीं कहूँगा नहीं रखना है। ओटनील बार्टमैन विकेट टेकर बॉलर है, 44 मैचेस में 56 विकेट्स हैं और बहुत ही अच्छी पिक हो सकते हैं। और एक मैं मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ कि एक स्पेशल हमेशा रहता है कि जो बड़े नेम वाले प्लेयर होते हैं ना, जिनका नेम होता है बहुत बड़े लेटर में, तो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो बार्टमैन कल ध्यान रखना इस प्लेयर का, ये अच्छा कर सकता है। ब्राइडन कैस उतने खास ऑप्शन नहीं होंगे, जीएल में पिक कर सकते हैं। जॉर्डन कॉक्स चूँकि विकेट कीपिंग करने वाले हैं तो आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकते हैं और ओपनिंग पेयर में प्लस थर्टी का एवरेज इनका है, तो आप अपनी टीम में इनको इंक्लूड कर सकते हैं। मैसन क्रेन लेग ब्रेक गेंदबाजी करेंगे, मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। सारे लिरवी टॉप ऑर्डर में बैटिंग, टॉप ऑर्डर में तो नहीं करेंगे, देखते हैं कहाँ पर ये बैटिंग करेंगे। अगर टॉप ऑर्डर में मेंशन होते हैं तो हमारे लिए अच्छे पिक होंगे ये, क्योंकि कभी कभार गेंदबाजी डाल देते हैं, बहुत कम डालते हैं लेकिन कभी कभार ही डालते हैं। जेम्स फूलर की बात करते हैं, मस्ट है पिक, प्लस अगर टीम से कोई वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन है तो ये है। यहाँ से जॉर्डन हरमन ये नहीं खेलने वाले। मार्को येंसन आपको अपनी टीम में रखना है, लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाजी करेंगे। मंगाला जीएल के पिक होंगे, स्मॉल लीग में मैं नहीं लूँगा। आइडन मार्कम पार्ट टाइम गेंदबाजी भी कर लेंगे, तो ये हमारे अच्छे चॉइस है कैप्टनसी के लिए स्मॉल लीग में भी। एडम रोशिंगटन खेलते हैं तो आपको अपनी टीम में रख लेना चाहिए, टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर लेते हैं, प्लस विकेट कीपिंग से बैकअप देते हैं। जे जे स्मिट्स हैं, मस्ट पिक में अपनी टीम में इंक्लूड आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं, प्लस ये काफ़ी नीचे आकर भी अच्छे खासे हिट्स लगा लेते हैं, तो आपके लिए अच्छी चॉइस ये प्लेयर भी होने वाला है। ट्रिस्टन स्टब्स को मैं प्रीफर करूंगा अपनी टीम में, क्योंकि थोड़े एक से दो ओवर मुझे लग रहे हैं कि इनको भी मिलने चाहिए, ये और मार्करम मिलके ओवर करेंगे तो मुझे यहाँ पर इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा लग रही है, मैं अपनी टीम में इनको पिक करने वाला हूँ। प्रिटोरिया कैपिटल की तरफ से बात करते हैं ईदान बॉश, शेन डेडसवेल। यहाँ पर शेन डेडसवेल खेलने वाले हैं तो इनका रिकॉर्ड देख लीजिए आप लोग, खास नहीं है, बैटिंग से थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, बॉलिंग में उतने कुछ खास नहीं है। लेकिन एक बात है, जब भी बैटिंग आई है कंसिस्टेंसी दिखाई है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बॉलिंग में उतने अच्छे नंबर्स नहीं है, लेकिन बैटिंग में आपको कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। थीनेस डू ब्रुइन की बात करते हैं हम लोग, एवरेज काफ़ी अच्छा है, वेन्यू पर भी खेलना पसंद करते हैं, थर्टी सेवन के एवरेज से। आपके लिए जीएल के सबसे अच्छे पिक नंबर फोर पर बैटिंग करने वाले हैं। अगर कल नंबर थ्री यानी फर्स्ट डाउन बैटिंग मेंशन होते हैं देन अपनी टीम में आपको पिक करना ही है इनको। कैमरून डेलपट उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, मैं इनको जीएल में ही रखूंगा, स्मॉल लीग में छोड़ दूंगा। डुपेलविन नहीं खेलने वाले, विल जैक्स को मैं अपनी टीम में बैक करूंगा, बता ही दिया है, पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करने वाले और एक आध विकेट मिल गया तो हमारे लिए बेस्ट है। जैसे टिम डेविड का रोल रहता है वैसा ही इनका भी रोल रहता है, ये नंबर पाँच पे बैटिंग करेंगे। जॉश लिटिल देखते हैं प्लेइंग इलेवन में जगह बनती है या नहीं।
मार्को मराइस, कुशल मेंडिस, मुथुसामी, ये मुझे नहीं लगता इनको मौका मिलेगा। अगर मुथुसामी को मौका मिलता है तो ये बंदा बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट करता है प्लस बैटिंग भी कर लेता है, तो इसको आप अपनी जीएल टीम में इंक्लूड कर सकते हैं। अगर ये टॉप फोर के अंदर भी टॉप फोर में मेंशन होता है ना, देन आप लोग अपनी टीम में इसको इंक्लूड भी कर सकते हैं स्मॉल लीग में। जेम्स निशम मैं नहीं लेने वाला हूँ अपनी टीम में, एनरिक नोरकिया रखना ही है, वेन पार्नेल को रखना है और आदिल रशीद को रखना है। बाकी मिगाइल प्रिटोरियस को मैं ड्रॉप करने वाला हूँ, मैं रिले रोसो को अपनी टीम में, फिलिप सॉल्ट को अपनी टीम में पिक ही करने वाला हूँ। जो जो पिक कर रहा हूँ वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। बस प्लेयर बैटल में आपको क्या ध्यान रखना है, प्लेयर बैटल कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर James Fuller versus Rilee Rossouw का है, टू टाइम्स आउट किया है, जस्ट थर्टी वन स्कोर ही किया हुआ है। तो ये आप लोग प्लेयर बैटल फॉलो कर सकते हैं क्योंकि ये पावर प्ले में बॉलिंग भी करने वाले हैं, तो आपके लिए की प्लेयर रहने वाले हैं फुलर। टीम्स कैसे क्रिएट होगी इसके बारे में जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको अपनी टीम जो है वो फॉर्म करनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं टीम बना के आपको बता देता हूँ। देखो कुशल मेंडिस नहीं खेलने वाले, जॉर्डन कॉक्स खेलेंगे। एक तो आपको ये ओपनिंग पेयर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे, ओपनिंग में नहीं भी दिखते हैं तो आपको कम से कम फर्स्ट डाउन में तो दिख ही जाएंगे। तो आपके लिए दोनों एडवांटेज है कि ये भी विकेट कीपिंग करेंगे प्लस आपको ओपनिंग पेयर में बैटिंग करते दिखेंगे, ये भी विकेट कीपिंग करेंगे और ओपनिंग पेयर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। रोशिंगटन खेलते हैं तो ये भी टॉप फोर में बैटिंग करते हैं, लेकिन मैं इन दोनों को ही सजेस्ट करूंगा, दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं और स्पेशली जॉर्डन कॉक्स मुझे थोड़े ज़्यादा बेटर लगते हैं। अब आपकी चॉइस है जनता सिलेक्शन के साथ में जाना है या किसके साथ में। फिलहाल के लिए मैं फिलिप सॉल्ट को ही बैक करना चाहता हूँ क्योंकि इंग्लिश प्लेयर है और थोड़ा अच्छा स्कोर कर सकते हैं। रीलर रोसो को मैं अपनी टीम में रखूंगा, एडन मार्करम को और ट्रिस्टन स्टब्स मेरी टीम है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर स्लो विकेट रहती है तो जल्दी विकेट फेंक देते हैं, तो उसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, एक काम कि रीलर रोसो के प्लेस पे टॉम एबल को भी अपनी टीम में रख सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ा बैलेंस कॉम्बिनेशन लेके चलना है तो Rilee Rossouw, Markram, Tristan Stubbs और Will Jacks को मैं अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ। आप लोग जो भी लोग जीएल खेलेंगे वो इस नंबर फोर पर बैटिंग करने वाले थीनस डी ब्राइन को अपनी टीम में ज़रूर पिक करेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ से कोई इतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे, एक दो और ये तीन, ठीक है। तीन में से भी प्रायोरिटी अगर मैं नंबर की रखूँ तो फर्स्ट प्रायोरिटी ये, सेकंड नंबर पे मैं इनको रख दूंगा डेलपोर्ट को, और थर्ड नंबर पे ये, यानी जीएल में अगर किसी को कोई प्लेयर रोटेट करना है रिले रोसो के प्लेस पे तो फर्स्ट प्लेयर आपका रोटेट होगा टी डी ब्राउन अगर नंबर नंबर फोर पे बैटिंग कर रहे हैं तो, ठीक है। अदरवाइज आपके पास में डेलपोर्ट और टॉम एबल अच्छे ऑप्शन हैं जिसमें आप लोग डेलपोर्ट को अपनी टीम में रख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन से। ऑलराउंडर सेक्शन से वैसे मैं यहाँ पर पिक करना चाह रहा था जे जे स्मट्स को, लेकिन क्या इशू हुआ कि मुझे लगता है कि थोड़ा सा नीचे बैटिंग करें तो बैटिंग आने के चांसेस थोड़े कम हो सकते हैं, इसीलिए मैंने थोड़ा इग्नोर किया और मैं full time bowler full James Fuller को अपनी टीम में रखा है, वैन पार्नेल को अपनी टीम में रखा है, मार्को येंसन को अपनी टीम में रखा है। अब जैसे स्लो विकेट है तो विकेट्स ज़्यादा निकलने के चांसेस है, इसलिए फुल टाइम बॉलर आपकी टीम में होने चाहिए। यहाँ से अगर कोई जीएल का रोटेशन आप लोग कर रहे हैं तो आप लोग एक प्लेयर को अगर ये खेलता है मुथुसामी और टॉप फाइव के अंदर मेंशन होता है, जैसे टॉप फाइव में यानी मान लीजिए ये क्या है, मिडिल ऑर्डर में मेंशन होते हैं, तो आपको अपनी टीम में रखना चाहिए क्योंकि बॉलिंग भी कर लेता है ये बंदा और डोमेस्टिक क्रिकेट के अंदर बहुत अच्छा प्ले किया है। तो मुथुस्वामी एक जीएल के पिक है, यहाँ से आपको अपनी टीम में रखने चाहिए। अब यहाँ से तीनों टॉप बॉलर ही मैं लेना चाह रहा हूँ, मैं ज़्यादा रिस्क लेना नहीं चाहता किसी दूसरे बॉलर पे। अब ओदनिल बार्टमैन है और मिगाउल प्रिटोरियस है, इन दोनों को आप लोग देख सकते हैं। स्पेशली बार्टमैन जो कि जीएल के सबसे अच्छे बैक पिक होंगे। रीज़न क्या है कि डेथ में गेंदबाजी ये कर देंगे, ठीक है, ये ठीक है, ये आप लोग कर सकते हैं। मैसन क्रेन के प्लेस पे आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से अपने बैक कर सकते हैं। कहाँ पर गए भैया बार्टमैन, यहाँ से ये ओदनिल बार्टमैन काफ़ी कम सिलेक्शन है, बढ़ के भी ज़्यादा नहीं जाने वाला, दस परसेंट के आसपास ही रहेगा। तो इसको आप लोग जीएल में और स्मॉल लीग में रिस्क ले सकते हैं क्योंकि डेथ में गेंदबाजी करेगा। मैं थोड़ा स्पिन को फेवर कर रहा हूँ कि स्पिनर्स यहाँ पर विकेट निकालेंगे, तो मेरा कुछ ये टीम बन रहा है। इसमें कैप्टन मेरे एडन मार्करम है, वाइस कैप्टनसी मैं वैन पार्नेल को अपनी टीम में रख रहा हूँ। अब जो लोग जीएल खेलेंगे उनके लिए टीम कैसे बनने वाली है, कैसे वो लोग जीएल में रैंकिंग लगा सकते हैं। देखो जीएल जीतने के लिए सबसे पहला चीज़ जो आपको माइंड में होना चाहिए, आपकी टीम में वो प्लेयर होने चाहिए जिनका परसेंटेज सिलेक्शन दस परसेंट से लेके थर्टी परसेंट के आसपास तक हो, ठीक है। वो प्लेयर आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके देंगे, नहीं तो लास्ट के कुछ मैचेस उठा के देख लीजिए, ये जो इतने परसेंटेज जिनका सिलेक्शन रहता है ना, थर्टी भी नहीं, मैं बता देता हूँ, दस से लेके थर्टी फाइव परसेंट तक का सिलेक्शन, ये प्लेयर जो रहते हैं ना, ये हमेशा आपको ग्रैंड लीग हरवा देते हैं। तो जब भी फाइनल टीम बनाए, पैंतीस परसेंट के आसपास जिसका सिलेक्शन होगा और वो टॉप फाइव के अंदर बैटिंग कर रहा है या बॉलिंग टॉप फाइव के अंदर बैटिंग कर रहा है या फिर ऑलराउंडर है या फिर प्रॉपर फोर फोर ओवर्स बॉलिंग कर रहे हैं, तो वो आपके लिए वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। उसमें सबसे पहला पिक मैं क्या रखना चाहूँगा, मैं सबसे पहला पिक इनो को रखना चाहूँगा, ओदनिल बार्टमैन को। बहुत ही अच्छे विकेट टेकर बॉलर हैं और विकेट्स एकदम धड़ाधड़ लेते हैं और डेथ में गेंदबाजी करेंगे, तो मैं इनको अपनी टीम में रखूँगा, जीएल का सबसे पंटर पिक। उसके बाद में जे जे स्मट्स और मुथु स्वामी, इन दोनों में से जो भी खेलता है उसको मैं अपनी टीम में जो है वो रख सकता हूँ, ठीक है। मेरा ये ये रहेगा सिनारियो, किस तरीके से सिलेक्शन मैं करूँगा। तो मैं यहाँ से जे जे स्मट्स अगर खेलते हैं तो इनको अपनी टीम में रख लूँगा। दूसरा पिक मेरा जीएल का। थर्ड नंबर जीएल पिक काफ़ी लोग पिक करेंगे रिलो रोसो को, डेलपोर्ट की तरफ नहीं मूव करने वाले हैं, तो डेलपोर्ट को मैं अपनी टीम में रखना चाहूँगा एंड विल जैक्स को, ठीक है। ये मेरे चार प्लेयर तो हो गए। फिफ्थ प्लेयर आप लोग जॉर्डन कॉक को कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि लोग फिलिप सॉल्ट की तरफ ही जाएंगे, लेकिन इतने भी आपको नहीं है कि बिल्कुल ही वन साइडेड कॉम्बिनेशन बनाने की ट्राई करना है और वहाँ पे हो जाएगी एंट्री फीस भी वापस नहीं आए। तो ये चार प्लेयर मैं रखूँगा जीएल के, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको यही कहूँगा विल जैक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। इनके लिए आप मान लीजिए स्टार प्लेयर इनको मान लीजिए, और जीएल के अंदर बहुत अच्छी चॉइस है अगर वाइस कैप्टनसी इनको देते भी हैं तो, ठीक है। ये मेरे चार प्लेयर रहेंगे जो कि ग्रैंड लीग के सबसे इंपॉर्टेंट है, इन्हीं को मैं रोटेट करने वाला हूँ बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करते हुए। होपफुली वीडियो आपको पसंद आया होगा और एक अच्छा अमाउंट इस मैच में आप लोग विन कर पाएंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.